पुरिशी कानूनों के विरोध में किसानों का गती रोध लगातार जारी है और सरकार पर दबाव वनाने में किसान कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रहे आज सर छोटो रामकी पुनियती थी के मौके पर किसानों ने अमबाला में ट्रेक्टर मार्च निकाल कर तीन पुरिशी कानूनों के विरोध में अपना रोस जताया किसानों के ट्रेक्टर मार्च के दुरान शेहर में जाम जैसी स्थिती भी देखने को मिली इस दुरान किसानों ने कहा कि यह अभी ट्रेलर है असल तस्वीर 26 जनवरी को देखने को मिलेगी ट्रैक्टर रैली के दुरान किसानों में भारी रोज दीखा और किसानों ने अपने ट्रैक्टर के आगे परधान मंतरी मोदी और हर्याना के मुखे मंतरी मनुहरलाल खटर का पुतला लगा कर उनके मुह पर जूते चपल बरसाए ट्रैक्टर रैली में आए किसानों ने दावा किया कि आज लगभग 25,000 ट्रैक्टर रैली में आई हैं अगर मोधी सरकार ने तिन क्रिशी कानूनों को रद नहीं किया तो इससे भी ज्यादा संख्या में 26 जनर्री को ये ट्रैक्टर दिली की तरफ कूच करेंगे अजार टीवी निउस के लिए अंबाला से हरजीत सेंग के रिपोर्ट ओड़ान होते हुए फिर अम्वाला की मार्किट में आजाएगी यहां पर लंक्ट ब्रेक होगा यहां से पेर जिनको शम्भू पॉटर पर जाना वहां पहुंच जाएंगे जिनको अपने घरों को जाना है कोई काम काज देखना वहां अपने अपने प्रवाश्य आया हमार तो लोग तो सिर्फ पर कभण बांद कर चले गई हैं या जीत कराएंगे या फिर मर्कर आएंगे वरना काली आथ नहीं बेलकुल जाएंगे मतलगे जब जानवरी की प्रेडम में वहां इतने ट्रेक्टर हो जाएंगे विद दुनिया के इस्तियास में एक यह निल का पत्र ब मकस्द है कि सरकार किसी तरह जाके बार बार तरीग बे तरीग गारना हम दो अपना कफ़ष सिर्पे बांद के आए हैं अगर 26 तरीक से पहले पहले सरकार मानती है तो ठीका नहीं हम तो अपने सिपर कपने बांद गे दिल्ली को औरवाना होंगे वहां आर पार के लड़ाई लड़ेंगे हर जिमीदार आज जोश के अंदर है अगर नहीं भी यह हमारी बात मानता है तो हम छबी तरीक को हर किसान हर किसान का बेटा हर मज़दूर हर बर्ट दिल्ली के अंदर कूछ करेगा और जाहे मोटी सरकार हमें तोब चलाए हमारे पर गोलियां चलाए हम कभी भी घर नहीं अब यही ट्रैक्टर सभी अगर 25 तरीक से पहले अगर कोई भाइसला नहीं लेती मोधी सरकार यह सारे ट्रैक्टर दिल्जी की दर पूछ करेंगे इनका यह हमारे को लेट नाइस में सुचना मिली थी यह ट्रैक्टर रेली निकाल लेंगे अनाज मंदी अंबाडा सहर से शुरू होके नाज मंदी से अगर से ऊंजाय इंटर पूलिटेक्नीकल तो कालका चॉंक से जग़ा?